हाय फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। हमारे YouTube channel पे आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड, आज हम आप सभी को बताएंगे कि थर्ड फोर्थ गियर में कार को कैसे चलाते हैं और कैसे कंट्रोल करते हैं, जो कि कंट्रोलिंग हम बताएंगे कि थर्ड फोर्थ में कार की कैसे कंट्रोल करते हैं। तो चलिए अब हम जानते हैं। ठीक है, अब जैसे यहाँ पे कट है तो ब्रेक पे पैर रखिए, धीरे धीरे ब्रेक लगाते रहिए केवल। ठीक, अब स्पीड डाउन हो गई तो क्लच दबा लीजिए, ब्रेक पे पैर रखिए, हाँ, और गियर थर्ड मारिए, तीसरा आगे ऊपर, हाँ आगे, बस बढ़ाइए। चलिए और दीजिए स्पीड, और स्पीड, और स्पीड, अब फिर स्पीड बढ़ी, अब फिर जो है क्लच दबाइए, स्पीड से पैर हटा के ब्रेक पे रखिए, हाँ गियर फोर्थ लगाइए पीछे, गुड, और फिर उठाइए पैर ऊपर, ठीक है, बढ़ाइए। समझ में आ रहा है? हाँ, जब भी क्लच आप दबाएंगे तो पैर कहाँ रखना है, केवल ब्रेक पे, क्योंकि जब आप क्लच दबाए हैं तो उसमें एक्सीलेटर की ज़रूरत नहीं होती है, कार आपकी बंद नहीं होती है, कार चलती रहती है। तो जब भी क्लच दबाएंगे तो हमेशा आपका पैर ब्रेक पे होना चाहिए। अब जब भी आप कार की स्पीड ज़्यादा है और आप कार कंट्रोल करना है तो उसमें आपको क्लच नहीं दबाना है, केवल सबसे पहले आप ब्रेक से कार ब्रेक से कंट्रोल करेंगे और जब स्पीड कम हो जाएगी तब आपको क्लच दबाना है। ठीक, चलते रहिए, ओके सही। अब फिर यहाँ पे कंट्रोल करना है तो सिर्फ केवल ब्रेक पे पैर रखिए, धीरे धीरे ब्रेक लगाइए हल्का हल्का, हाँ, और स्लो करिए, और स्लो, और स्लो, बस। अब फिर यहाँ पे क्लच दबा के गियर थर्ड, हाँ तीसरा, अब फिर उठाइए क्लच ऊपर, बढ़ाइए, सही है। अब फिर यहाँ पे आगे कंट्रोल करना है तो पहले आप ब्रेक लगाएंगे, धीरे धीरे ब्रेक से कार आपकी स्लो हो गई है ना। अब क्लच दबाइए पूरा और गियर डालिए सेकंड, क्योंकि स्पीड हो गई यहाँ पे 20। अब फिर यहाँ पे केवल क्लच और ब्रेक पे पैर रखे रहिए। आगे यहाँ पे ब्रेकर है तो सिर्फ केवल यहाँ पे क्लच को पूरा नीचे दबा लीजिए और केवल यहाँ पे ब्रेक से चलाइए कार को, धीरे धीरे ब्रेक लगाते रहिए। अब फिर यहाँ से बढ़ाना है तो केवल क्लच हाफ लेके आइए और ऊपर लेके आइए, बस हाफ पे ही होल्ड रखे रहिए पैर, ठीक। अगर हाफ से ऊपर लेके आएंगे तो यहाँ पे कार आपकी बंद हो जाएगी, ठीक। तो अगर कार आपकी 2nd gear में है और फर्स्ट गियर में है तो बढ़ने के लिए केवल हाफ तक ही क्लच लेके आना है, ठीक। अगर हाफ से ऊपर लाएंगे तो कार आपकी बंद हो जाएगी, ठीक है। और फिर यहाँ पे क्लच दबाइए और थर्ड गियर सीधा ऊपर दे बढ़ाइए, चलिए और बढ़िए, ठीक है। और फिर यहाँ पे कार कंट्रोल करनी है तो पहले ब्रेक पे पैर, पहले ब्रेक लगाइए थोड़ा थोड़ा, हाँ, और कार हो गई स्लो, अब क्लच दबाइए पूरा और ब्रेक पे ही पैर रखे रहिए, ब्रेक लगाते रहिए, हाँ। अब गियर सेकंड डालिए, लेफ्ट नीचे, गुड। अब फिर उठा लीजिए पैर ऊपर हाफ तक, हाँ हाफ तक पैर चलाइए हल्का और ऊपर, बस इससे ऊपर नहीं लाना है, सही है, चलिए। अब फिर क्लच ऊपर लेके आइए, बस, ठीक है, बढ़िया। अब फिर क्लच दबा के पैर ब्रेक पे रखिए, गियर थर्ड मार दीजिए, है ना। अब फिर क्लच ऊपर लेके आइए, ठीक है, सही है। और फिर क्लच दबाइए, फिर ब्रेक पे पैर रखिए, गियर फोर्थ लगाइए, ठीक है, फिर क्लच ऊपर, ओके सही है। फिर कार कंट्रोल करना है तो सिर्फ केवल ब्रेक, ठीक ठीक है। जब कार आपकी फर्स्ट और 2nd gear में होगी तभी आपको clutch और ब्रेक यूज करना है, और बाकी अगर स्पीड ज़्यादा है तो केवल ब्रेक से कार स्लो करनी है, ठीक ठीक है। मेरा ये वीडियो आप सभी को ज़रूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।